बिहार में लगातार बढ़ते कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या ने सरकार की टेंशन बढ़ा दी है। बिहार के आम लोग भी चिंतित हैं कि कैसे बढ़ते संक्रमण पर ब्रेक लगेगा। इस बीच लगातार सीएम नीतीश बड़ी बैठक कर रहे हैं। आज सीएम Nitish Kumar ने बिहार के सभी जिलों के डीएम और एसपी से बैठक कर बातचीत की और पूछा है बिहार में लगातार बढ़ते संक्रमण पर कैसे ब्रेक लगेगा। ऐसे में पूरा बिहार अब इंतजार कर रहा है Nitish Kumar के उस फैसले का जो लगातार बढ़ते संक्रमण पर ब्रेक लगाने को लेकर सीएम नीतीश लेंगे, यानी कि Lockdown या फिर नाइट कर्फ्यू। अब से कुछ ही देरों के बाद सीएम Nitish Kumar पत्रकारों से बातचीत करेंगे और जानकारी देंगे कि बिहार में लगातार बढ़ते संक्रमित मरीजों की संख्या ने जो टेंशन बढ़ाई है उसे कैसे कम किया जाएगा, कैसे बिहार में संक्रमण का रफ्तार रुकेगा, क्या Lockdown लगेगा या फिर नाइट कर्फ्यू लगेगा। अब से कुछ ही देरों के बाद सीएम Nitish Kumar बात, बातचीत करेंगे पत्रकारों से। आपको बता दें जो जानकारियां हमें मिल पा रही है, जो सूत्र के अनुसार जानकारियां मिल रही है वो ये है कि सीएम Nitish Kumar ने सभी जिलों के डीएम और एसपी से पूछा है संक्रमण जो बढ़ रहा है, जो संक्रमण बढ़ रहा है उस पर कैसे विराम लगेगा और साथ ही अगर Lockdown लगाई जाए बिहार में लगातार बढ़ते संक्रमण पर ब्रेक लगाने के लिए तो तैयारियां कितनी हैं, कितने जिलों के डीएम और एसपी तैयार हैं। इन तमाम बातों को लेकर सीएम Nitish Kumar ने सभी जिलों के डीएम और एसपी से पूछताछ किया है। आपको बता दें कि आपातकालीन बैठक में सीएम Nitish Kumar के साथ अलग-अलग मंत्री भी शामिल हुए थे, अलग-अलग विभागों के स्वास्थ्य मंत्री थे, डिप्टी सीएम मौजूद थे, इस बैठक में शिक्षा विभाग के मंत्री मौजूद थे, साथ ही तमाम डिपार्टमेंट्स के अधिकारी मौजूद थे। और आज सीएम Nitish Kumar बड़ा फैसला ले सकते हैं। बिहार में Lockdown पर अब से कुछ ही देरों के बाद, कुछ देर और शेष रह गए हैं, शाम को 6 बजे सीएम नीतीश बड़ी जानकारी देंगे। बिहार में लगातार बढ़ते संक्रमण पर कैसे ब्रेक लगेगा इस बात की जानकारी देंगे। क्या बिहार में Lockdown लगेगा, क्योंकि कल ही तेजस्वी यादव ने बताया, जैसे ही सर्वदलीय बैठक खत्म हुई तेजस्वी यादव बाहर आए और उन्होंने कहा कि उन्होंने जो बातचीत की है सरकार पूरी तरीके से Lockdown के मूड है, Lockdown के मूड में है और ऐसे में तैयारियां भी करनी होगी। तो ये देखना होगा कि आज सीएम Nitish Kumar जब 6 बजे शाम को प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और बताएंगे बिहार में बढ़ते संक्रमण पर ब्रेक लगाने का क्या कुछ उन्होंने फैसला लिया है, तो एक क्लियर हो जाएगा कि क्या वाकई Nitish Kumar ने Lockdown पर जो फैसला लिया है, जो बातें Lockdown को लेकर चल रही है बिहार में, क्या वाकई Lockdown लगने वाला है या फिर नाइट कर्फ्यू लगेगा या वीकली Lockdown लगेगा। क्योंकि जो सोर्स की खबरें हैं, सोर्स के अनुसार आपको बता दें कि वीकली Lockdown पर भी चर्चा हुई है और यही वजह है कि पूरा बिहार इंतजार कर रहा है सीएम Nitish Kumar के बड़े फैसले का, बढ़ते संक्रमण पर ब्रेक लगाने का। आप Today Bihar News के साथ बने रहें लगातार यहां देश दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों के साथ साथ बिहार में कोरोना से बढ़ते संक्रमित मरीजों की संख्या और जो लेटेस्ट अपडेट है वो हम आपको दे रहे हैं। धन्यवाद।